आइए आज हम सीखते हैं एक neck pattern. Neck pattern बनाने के लिए मैंने अपने कुर्ते की सादे कुर्ते की तरह कटिंग कर ली है। बस मैंने यहाँ पर जो तख्ती का हाफ लेते हैं उसमें आधा इंच प्लस किया है। जैसे कि हमारी टोटल तख्ती बारह इंच है, उसका हाफ आता है छह इंच, तो हमने यहाँ से साढ़े छह इंच लिया है। आधा इंच हमने ज्यादा लिया है। हम बोट neck बनाने जा रहे हैं इसलिए हमने आधा इंच तख्ती में प्लस किया है। अब हम अपने neck की चौड़ाई लेंगे तो हम यहाँ से ढाई इंच ले लेंगे और उसके बाद इस जगह से छह इंच हम रखेंगे। ये हमारा फ्रंट का neck है और हम इसको बोट neck का शेप दे देंगे। बोट neck दो तरह से होते हैं, एक तो ये कॉर्नर राउंड करके बनाया जाता है और एक यहीं से ऐसे शेप दे दिया जाता है। तो मैं इसमें यहाँ से ये थोड़ा सा ऐसे कॉर्नर राउंड करते वाला शेप दूंगी। तो हमारा फ्रंट neck ये होगा और बैक का neck हम दो इंच कट करेंगे। तो हम यहाँ से सीधे दो इंच ले लेंगे और उसको भी हम यहीं पर मिला लेंगे। इस कुर्ते की कटिंग के लिए आप मेरा वीडियो देख सकते हैं, how to cut kurta, उसके मेथड से आप अपने कुर्ते की कटिंग कर सकते हैं। अब हम पहले बैक neck की कटिंग करेंगे। अब हम एक पोर्शन हटा लेंगे और अब हम ये फ्रंट वाले neck की कटिंग कर लेंगे। अब हम इसमें एक neck में पाइपिंग बनाएंगे, तो उस पाइपिंग के लिए हम ऐसे तिरछे कपड़े की कटिंग कर लेंगे। तो मैं यहाँ से लगभग डेढ़ इंच चौड़ी अपनी पाइपिंग को कट करूंगी और यह आपकी चॉइस पर है, आप इसे कितनी चौड़ी लगाना पसंद करेंगे। अब हम पेपर कैनवास लेंगे और उसके ऊपर हम अपना एक्स्ट्रा वाला कपड़ा रखेंगे। इसको हम सीधा रखेंगे और इसके ऊपर हम अपने कुर्ते का neck रखेंगे। इसको हम उल्टा रखेंगे और हम यहाँ किनारे किनारे इसकी सिलाई लगा देंगे। आप हर तरफ से देखिए कि आपका कैनवास सब तरफ पीछे की तरफ आ रहा है या नहीं। अब हम यहाँ पर पिन लगा लेंगे ताकि ये हमारा कपड़ा यहाँ पर सेट हो जाए। अब आप इस पर सिलाई लगा लेंगे। अब हम अपनी सिलाई लगाएंगे तो ये मशीन का फुट और ये कपड़े की इक्वल डिस्टेंस चलेंगे, इसके बराबर बराबर हम चलेंगे तो हमारी सिलाई एक जैसी लगेगी। जैसे आपके कपड़े का शेप है आप उसी के अकॉर्डिंग अपनी सिलाई को मोड़ लीजिए।
अब हम ये कपड़े के बराबर इसको अंदर वाले कपड़े को और कैनवास की कटिंग कर लेंगे। अब हम पिन हटा लेंगे और हम कपड़े को टर्न कर लेंगे। और अब हमें जितना चौड़ा अपना कैनवास को इस तरफ से रखना है उतने चौड़े चौड़े हम इस कैनवास के ऊपर निशान लगा देंगे। जैसे कि हम यहाँ से एक इंच से थोड़ा कम रखेंगे तो एक इंच एक इंच ऐसे आप हर तरफ से निशान लगा लीजिए। इससे थोड़ा कम भी ले सकते हैं आप। इस तरह से निशान लगाने पे आपका कैनवास हर तरफ से बराबर कटेगा। आप इससे कम करना चाहती हैं तो आपकी कटिंग इस निशान के अंदर की तरफ हो। और आप ध्यान रखें सिर्फ और सिर्फ आपको कैनवास की कटिंग करनी है, आपका नीचे का कोई कपड़ा पकड़ में नहीं आए। अब हम इस कपड़े को ऐसे फैला लेंगे और इसके बाहर बाहर हम ये वाले कपड़े की कटिंग कर लेंगे। हम ध्यान रखेंगे कि हमारा नीचे वाला कपड़ा नहीं पकड़ में आए, सिर्फ और सिर्फ ये वाला कपड़े की हम कटिंग करेंगे। अब हम इसके ऊपर इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। अब हम यहाँ पर सिलाई के पास तक कट्स लगा लेंगे। ध्यान रखिए आपकी सिलाई नहीं कटना चाहिए। अब हम इस neck को इस तरफ टर्न कर लेंगे और यहाँ पर एक सिलाई लगा लेंगे। अब हम अपने कुर्ते के पिछले हिस्से का neck तैयार कर लेंगे। तो हमारा ये जो neck कटा हुआ है हम इसको ऐसे के ऐसे ही रखेंगे और यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़ा लेंगे, उसको डबल फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पर रख कर इसको भी, kurta भी हमारा डबल फोल्ड है और ये कपड़ा भी हमारा डबल फोल्ड है। हम इसके बराबर बराबर इस कपड़े की यहाँ से कटिंग कर लेंगे। अब हम ये जितनी चौड़ी है इधर से ऐसे ही बराबर ऐसी पट्टी कटिंग कर लेंगे।
और इसको हम कुर्ते के ये पिछले हिस्से की सीधी साइड पर लगा लेंगे। ये हमारे कुर्ते का सीधा हिस्सा है। इसके ऊपर हम इस पट्टी के कपड़े को उल्टा रखेंगे और यहाँ से इसके बराबर हम सिलाई लगा लेंगे। इस पर भी हम सिलाई के पास तक कट लगा लेंगे और हम इस पट्टी को यहाँ से बस इस तरफ ऐसे कर लेंगे एज it is. ये कपड़ा भी हमारा इसी तरफ रहना चाहिए, ये भी इधर, और हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे इस पट्टी के ऊपर। इस पट्टी को हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे। अब हम इसको सीधा रख लेंगे, कुर्ते के आगे वाले हिस्से को रख लेंगे, इसको भी हम उल्टा रखेंगे और इसको हम यहाँ पर एकदम इसके बराबर ऐसे रखेंगे और इस पट्टी को अब हम ये साइड टर्न कर लेंगे। ऐसा ही हम ये साइड कर लेंगे, यहाँ पर इसको रखेंगे, इस जगह पर हमारा बराबर रहे और इसको हम इस तरफ टर्न कर लेंगे। अब हम इसको ये साइड टर्न कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमारी बड़ी फिनिशिंग से जुड़ जाएगी। और अब हम इसको ऐसे ही इस वाली पट्टी को यहाँ पर टर्न करके यहाँ पर एक बड़ी सिलाई लगा लेंगे। फिर बाद में हम यहाँ पर तुरपाई कर लेंगे। अब हम इस पूरे neck में पाइपिंग लगा लेंगे। ये हमारा कॉन्ट्रास्ट कपड़ा है, इसकी हम पाइपिंग लगाएंगे। तो हम इसको ऐसे उल्टा कर लेंगे और इस पाइपिंग को हम सीधी रखेंगे और इसको हम ऐसे नीचे की तरफ रखेंगे। यहाँ से हम इस पाइपिंग को ऐसे टर्न कर लेंगे और हम यहाँ किनारे किनारे सिलाई लगाते हुए पूरे में पाइपिंग लगा लेंगे। पाइपिंग को आप खींचिएगा बिल्कुल मत और आपकी सिलाई बिल्कुल किनारे होना चाहिए। यहाँ से आपकी पाइपिंग थोड़ी आगे रहना चाहिए।
एक्स्ट्रा वाले की हम कटिंग कर लेंगे। अब हम इस पाइपिंग को सीधी साइड देखते हुए, हमारे कुर्ते के फ्रंट साइड को देखते हुए इसे लगा लेंगे। यहाँ पर देखिए हमने पहले ही फोल्ड कर लिया था तो यह ओवरलैप हो गया है और फिनिशिंग से यहाँ पर आ जाएगा। अब हम इस पाइपिंग को लगाएंगे, ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर हम एक बार और ऐसे फोल्ड करेंगे और हम एकदम ये दोनों पाइपिंग और कपड़े के बिल्कुल बीच में हम सिलाई लगाएंगे। अब हमारी ये पाइपिंग लग गई है। अब हम आगे वाले neck पर एक pattern देंगे, तो उसके लिए हम ये डोरी बना ली है हमने। डोरी बनाने के लिए आप मेरा वीडियो देख सकते हैं how to make डोरी, और इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी। हम दो दो इंच लंबे अपने ये डोरी की कटिंग करेंगे। तो अगर आपकी डोरी की कटिंग इक्वल होगी, बराबर होगी, तो वो लगाने में भी आपको बराबरी से आएगी। तो इस चीज़ का आप ख्याल रखिए और दो दो इंच के कट कर लीजिए। अब हम ये हमारा neck है, यहाँ जो जॉइंट है यहाँ से स्टार्ट करेंगे। इनको ऐसे दो इंच के लूप्स को ऐसे बनाएंगे और डबल कर कर यहाँ से हम इनको लगाएंगे। आपकी चॉइस है आप इन्हें कितने बड़े या छोटे दिखाना पसंद करेंगे। हर थोड़ी दूरी पर हम इन्हें लगा लेंगे। हम ये pattern को सिर्फ आगे आगे के neck में ही लगाएंगे, पीछे वाले neck में नहीं लगाएंगे। अब हम एक फुट, ये मशीन का फुट है, इसके एक वाले फुट की डिस्टेंस पर एक सिलाई और लगा लेंगे।
अब हमारा ये pattern इस तरह से तैयार है। अब हम इसमें एक pattern और देंगे, तो उसके लिए हम इसको ऐसे डबल फोल्ड कर लेंगे और यहाँ सेंटर में हम यहाँ से दस इंच का निशान लगा लेंगे। ये आपकी चॉइस पर है, आप दस इंच लीजिए, नौ इंच लीजिए, आठ इंच लीजिए, ये आपकी चॉइस पर है कि आप कितना बड़ा pattern देना चाहते हैं। और हम यहाँ पर एक सेंटर निकाल लेंगे टेलर चौक की मदद से। और अब हम हर दो इंच की डिस्टेंस पर भी एक ऐसे निशान लगा देंगे। ये निशान हुआ, दो इंच की डिस्टेंस पर हम एक ऐसा आड़ा निशान लगा देंगे। अब हम एक लंबी डोरी बना लेंगे, उसको हम बराबर से ऐसे पकड़ लेंगे और यहाँ पर इसका सेंटर निकाल लेंगे। इस neck को हम खोलेंगे और हमारा ये यहाँ पर इस डोरी को ऐसे रखकर यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। अब हम धागा चेंज कर लेंगे, हम पिंक कलर के धागे से इसको लगाएंगे क्योंकि ये डोरी हमारी पिंक है। और फिर हम ये साइड से इसको यहाँ लेंगे और ये साइड से हम इसको यहाँ लेंगे, लेकिन हम एकदम टाइट खींच कर नहीं रखेंगे, हम इसको हल्का सा ऐसे लूज रखेंगे और हम दोनों को ये क्रॉस को यहाँ पर एक सिलाई लगा लेंगे। आप सिलाई आगे पीछे करके डबल लगाइए। और अब हम ये वाली डोरी को ये साइड लेंगे। ये जो हमने हर दो दो इंच के निशान लगाए थे वहां पर हम इन क्रॉस को मिलाएंगे, ऐसे लेंगे और इस वाली को ये साइड लेंगे, एक दूसरे के अपोजिट लेंगे और हम यहाँ ऐसे लगाते जाएंगे। अब हम फिर ये वाली डोरी को ये साइड लेंगे, हल्के हम थोड़े से लूज रखेंगे, इस चीज़ का आप ज़रूर ख्याल रखें। आप इसको एकदम ऐसे पकड़ के ऐसे पकड़ कर नहीं करें, थोड़ा सा आप इसे लूज छोड़िए और थोड़ा सा इधर वाली को भी, दोनों को हम यहाँ पर मिलाएंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। इस तरह से हमारा ये pattern यहाँ पर वाला बन जाता है। इस तरह से हमारा ये neck pattern बिल्कुल कंप्लीट होता है।
अब हमारा ये neck pattern बनकर तैयार है। इसको कुर्ते को सिलने के लिए आप मेरी kurta प्लेलिस्ट देखकर अपने कुर्ते को कंप्लीट कर सकते हैं। उसमें मैंने कुर्ते की स्लीव्स जोड़ना, कुर्ते को फिटिंग देना और कुर्ते के स्लिट्स को फोल्ड करना बताया है। आप उसको देखकर अपने कुर्ते को कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आने वाली नई वीडियोज़ के लिए। Thank you.